जैशे किशना दोस्तों मैं मीतू अपने चानल बी परफेक्ट विद मीतू शुभाई मैं आप सब का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ जैशे किशना बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ और मैं इश्वर से आप सब की खुशाली की कामना करती हूँ आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अमेजिंग और एफेक्टिव और हामलेस फेस्ट पैक लेकर आई हूँ इसे आप स्कवर भी कह सकते हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि जो इसमें इंगीरेंट्स हम यूज करेंगे वह सारे हमें अपने केचन में अविलेबल हो जाते हैं हम किसी भी इसमें कामिकल का यूज नहीं करेंगे और बहुत ही कम इंगीरेंट्स हमारे यह फेस्ट पैक रिडी हो जाता है और यह बहुत ही इंस्टेंट ग्लो देता है स्किन को स्किन को एकदम क्लीन कर देता है टोन इवन हो जाता है कंप्लेक्शन में भी फरक लगता है और एकदम काते ना छहरे एकदम खिलकर आ जाता है इंवन यूज तो वो मेरा फेस पेक है जो में बनाओंगी वो में बनाओंगी बनाना से जनरली समस में क्या होता हम बनाना लाते हैं लेकिन क्या होता के बार कंजूम नहीं हो पाते हैं और गर्मी में केला जल्दी खराब भी हो जाता है तो थोड़े से केला ज़रा ज़्दा पकने लगते हैं आप उन्हें फैकी मत आप उन्हें अपने फेसपे as a face pack यूज करें वो इसका मैं थोड़ा सा टुकडा लोंगी इस सरासे यह देखिए इस सरासे मैने बावल में लिया है और मैं इसको अप्छे से मैश करलूंगी इस मैश आपको अच्छे से करना है जिससे की यह स्किन पर अच्छे सा हम इसको यूज कर सकें यह देखिए यह देखिए मेरे बनाना अच्छे से मैश हो चुका है अब मैं इसमें एड करूंगी कुछ लेमिन की बूंदे यानि की कुछ नीवू की बूंदे अब मैं इसमें एट करूँगे थोड़ा सा हनी यानि की शहद ये देखिए मैंने थोड़ा सा इसमें हनी लिया है लगबग हाफ स्पून से थोड़ा से ज़ादा ये देखिए लगबग मैंने इसमें 3-4 थी ये देखिए इस तरह से इतना मैंने शहद लिया है अब मैं इन सब चीजों को अच्छे से ऐसे मिक्स कर लूँगी ये मेरा मिक्स हो चुका है तो मेरा फेस पेक दोस्तों अब रेडी है आए इसे फेस प्लाई करते हैं फेस पर अप्लाई करने से पहले आप अपने फेस को जो आप नॉर्मल रूटीन को जो भी फेस वास जो भी क्लिनिंग मैंने यूज करते हैं आप उसको यूज करें फेस आ कोटा सा टाल लगा लेती हूं जिससे मेरी ड्रेस पे अगर कुछ गिरता है तो मेरी ड्रेस उसे खराब ना हो तो आई एसको लगाना स्टार्ट करते हैं थोड़ा-थोड़ा में लूंगी इस तरह से फिंगर्स की हल्प से और ऐसे सर्कुलर मोशन मसाज करते हुए मैं इसको पूरे फेस पे मैं इसको इससे मसाज करूंगी सर्कुलर मोशन में धीरे-धीरे आई के नीचे अरिया का भी आप कवर करिएगा और आप नेक ज़रूर कवर करिएगा क्योंकि फेस और नेक का टोन एक जैसे होना चाहिए जनरली हम लोग फेस फेस क्लीन कर लेते हैं नेक अब मैं इससे पूरे अपनी फेस पे लगबग दो से तीन निट मसाज करूंगी सर्कुलर मोशन में आई के नीचे भी हम इसे लगा सकते हैं धीरे-धीरे लेकिन ध्यान रखे कि आखों में जाए और मैं इसे पूरे फेस पेस मसाज करूंगी और फिर से में सूखने के अब मैं इसे नॉर्मल पानी से वाश कर लूँगे दोस्तों यह देखिए मैंने अपना फेस को अच्छे से वाश कर लिया है आप देख सकते हैं देखिए कितना इंस्टेंट ग्लो एकदम फेस पे दिख रहा है अगदम फेस एकदम क्लीन लग रहा है तो यह बहुत ही एफ पैकने के लिए रिडी करते हैं उससे मैंने इसको बनाया है तो आपको भी थोड़ा पका हुआ ही बनाना लेना है कच्छा बनाना नहीं लेना है तो आईए अब देखिए मैं हलका सा इस पे क्या करती हूं अपनी बिंदी अप्लाई कर रही हूं और हलका सा मैं लिब बाम ल लग रहे हैं और ग्लो तो देखी रहें आप तो यह बहुत ही कारगार नुकसा है उससे जरूर ठ्राइब करिए गार अगर अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो लाइक करिए गार शेयर करिए गार मेरे चैनल को सब्स्व्राइब करना बिलकुल मत भूलिए गा और कमेंट्स क मिलेगा तो दोस्तों फिर मिलते हैं बहुत जल्दी एक नहीं वीजियों में तब तक के लिए राधे राधे